सोशल मीडिया के एक पोस्टर में राहुल गांधी को नए युग के रावण बताने जाने को लेकर देश भर में कांग्रेस ने आक्रोश जताया है। आज इसी मामले में भड़के कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने दिल्ली, जम्मू और राजस्थान समेत कई राज्यों में जमकर विरोध जताया है। राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा है कि भाजपा ने जो किया है उसे राज्य भर में बुद्धिजीवी आक्रोशित है। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि भाजपा 2023 का विधानसभा चुनाव ही नहीं 2024 का लोकसभा चुनाव भी हार रही है।
एक सोशल मीडिया पोस्टर में राहुल गांधी को नए युग के रावण के रूप में दिखाने पर देश भर के साथ ही राजस्थान के कांग्रेसी नेता भड़क उठे। राजस्थान कांग्रेस ने इस मामले में भाजपा के खिलाफ जयपुर में जमकर विरोध प्रदर्शन किया। इस विरोध प्रदर्शन में राजस्थान कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा, मंत्री महेश जोशी, प्रताप सिंह खाचरियावास और अन्य नेता भी शामिल हुए। उन्होंने विरोध प्रदर्शन के दौरान कहा कि भाजपा चुनाव जीतने के लिए कितने भी नीचे गिर सकती है। पीसीसी चीफ ने कहा कि भाजपा को इसका संदर्भ बताना चाहिए कि उन्होंने ऐसा आखिर क्यों किया। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी प्रेम और भाईचारे का संदेश फैलाते हैं, लेकिन भाजपा ने उन्हें रावण के रूप में चित्रित किया है, जो भाजपा और उसके वैचारिक स्रोत आरएसएस की मानसिकता को दर्शाता है। गोविंद सिंह डोटासरा ने यह भी कहा कि हम सभी BJP और आरएसएस से मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। राहुल गांधी कहते हैं कि डरने की कोई जरूरत नहीं है, हम प्यार फैलाएंगे और वे नफरत फैलाएंगे। देश देख रहा है, इंडिया ब्लॉक जीतेगा और एनडीए को लोकसभा चुनाव में हार का सामना करना ही पड़ेगा।
ये देखो, जो यहाँ उपलब्ध है वही आएगा। रात को अगर हमने 11 बजे कहा है और जिसको सूचना पहुंची है, जो यहाँ उपस्थित है वही आएगा। ऐसा नहीं है कि सारे नेता आज कोई दो दिन पहले से हमने तय करके कोई ऐसा प्रोग्राम रख रखा था। कौन आया कौन नहीं आया ये सवाल नहीं है। जो मुद्दा है वो बहुत महत्वपूर्ण है कि देश में नफरत का माहौल भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस पैदा करना चाहते हैं, उसके खिलाफ हम सब जहां भी हैं वहां खड़े हैं और मुकाबला करेंगे।
दरअसल देश में पांच राज्यों के चुनाव सिर पर हैं और कांग्रेस भाजपा के बीच जमकर पोस्टर वार जारी है। पहले कांग्रेस ने पीएम नरेंद्र मोदी को सबसे झूठा बताते हुए एक पोस्ट डाली थी। राहुल गांधी के इस पोस्टर को भी इसी की प्रतिक्रिया का हिस्सा माना जा रहा है। बता दें कि भाजपा ने इस विवादित पोस्टर में कांग्रेस सांसद राहुल गांधी के सात सिर दिखाए हैं। इस पोस्टर पर लिखा है कि भारत खतरे में है। पोस्टर के अंत में मोटे अक्षरों में यह भी लिखा है, a Congress party production directed by George Soros. मालूम हो कि भाजपा ने राहुल गांधी पर हमला करते हुए पोस्टर में जॉर्ज सोरोस का नाम इसलिए जोड़ा क्योंकि भाजपा का आरोप है कि कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा में सोरोस के लोग शामिल हुए थे। भाजपा ने आरोप लगाया था कि राहुल की यात्रा में सोरोस के करीबी और ओपन सोसाइटी फाउंडेशन एनजीओ के उपाध्यक्ष सलिल शेट्टी शामिल हुए थे। Bureau report, Janta Darbar news.